हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका उत्तराखंड ऑनलाइन एजुकेशन हब में। तो गाइज, उत्तराखंड सामान्य अध्ययन की एमसीक्यू सीरीज हमने स्टार्ट की थी, उसका ये पार्ट थर्टी है। चलते हैं वीडियो पे गाइज। अगर उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। इससे पहले गाइज उनतीस पार्ट्स हमारे आ चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप देख सकते हैं पूरे पार्ट्स। पूरा का पूरा आपका जो सिलेबस है वो एमसीक्यू की फॉर्म में क्या कराया जा रहा है, कवर अप करवाया जा रहा है और ये बहुत हेल्प करेगा आपको। आपके जो सात सौ छियालीस पोस्ट आई हुई हैं, एक सौ अट्ठावन पोस्ट आई हुई हैं स्टेनोग्राफर की। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है गाइज, देवबन किस जनपद में स्थित है? देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी या फिर चमोली। तो देवबन जो है गाइज ये आपका है देहरादून में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। देहरादून आता कहाँ पर है, तो एक किस में आ जाएगा गाइज आपका जो दून द्वार क्षेत्र है उसमें आ जाएगा देहरादून, ठीक हो गया। और सबसे फेमस दून पूछते हैं आपसे क्वेश्चन में, तो वो भी क्या हो जाएगा, देहरादून हो जाएगा। कौन से मंडल में आएगा, तो गढ़वाल मंडल में आपका आएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, देवथल देवलथल किस जनपद में है? पिथौरागढ़, पौड़ी, रुद्रप्रयाग या फिर अल्मोड़ा। तो देखिए देवलथल आया हुआ है ना, तो देवलथल है आपका पिथौरागढ़ में। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा गाइज, राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए पिथौरागढ़ है तो पिथौरागढ़ के बारे में जान लेते हैं। पिथौरागढ़ हमारा ऐसा जिला है जो कि चाइना, जिसे कि आप तिब्बत भी बोल सकते हैं, ठीक है, और नेपाल के साथ बाउंड्री क्या करता है, शेयर करता है। तो ऐसा जिला जो दो अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं बनाता है या दो देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, एकमात्र जिला है पिथौरागढ़। अगर पूछे सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस जिले की है, तब भी आपका आंसर क्या हो जाएगा, पिथौरागढ़ की है, ठीक ठीक है गाइज। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है आपका, राज्य में प्रथम दुग्ध संघ की स्थापना कब की गई? तो दुग्ध संघ की स्थापना के बारे में पूछ रहा है, तो याद रखिएगा, देखिए एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था, जो टिहरी थी, टिहरी का क्या हो गया था, हमारे देश में विलय हो गया था और पहले टिहरी रियासत थी, तो उन्नीस सौ उनचास में टिहरी का भारत में विलय हुआ और उन्नीस सौ उनचास में ही क्या हुआ था, राज्य में दुग्ध संघ की स्थापना हुई थी। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब उन्नीस सौ उनचास बहुत फेमस क्वेश्चन बन चुका है टिहरी वाला, तो अब उसके साथ आप एक चीज़ और, और याद रखिएगा, नाइनटीन फोर्टी नाइन में ही दुग्ध संघ का क्या हुआ था, गठन हुआ था।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बोग उडियार किस जनपद में स्थित है? अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, चमोली या फिर नैनीताल। तो गाइस जो बोग उडियार है ये हमारा पड़ता है पिथौरागढ़ जिले में। ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अल्मोड़ा की बात करें तो अल्मोड़ा में आपने पढ़ा होगा, देखिए लाखू उडियार बहुत फेमस है यहाँ की, ठीक है। ल्वेथाप कहाँ पर है बोले तो अब आप बोल दोगे ल्वेथाप भी आपका कहाँ पर हो जाएगा गाइज, ये अल्मोड़ा में हो जाएगा। उसके बाद चमोली की बात करें तो चमोली की फेमस गुफा जो है वो ग्वारखा गुफा है, ठीक है। नैनीताल में ऐसी कोई गुफा अभी तक है नहीं, बट इतना आपको मेन फेमस चीज़ों के बारे में याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या हो जाएगा, Pithoragarh, option number B. Next question है, मुनार नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? कान में, हाथ में, पैर में या फिर नाक में। तो गाइस जो पुनार हमारा आभूषण है ये पहना जाता है कानों में। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिए। और इसी के साथ अगर गाइज अगर आप ये चाहते हैं कि ये जो क्वेश्चंस की सीरीज है ये ऑनलाइन हो तो आप कमेंट में करके एक टाइम बता सकते हैं कि जब ये क्वेश्चन मतलब वीडियो अपलोड हो तो लाइव हो जाए, जिससे आप लाइव क्वेश्चंस का क्या दे सकें, आंसर दे सकें। तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे सकते हैं। नेक्स्ट है गाइज, हाथी कुंड किस जनपद में है? पौड़ी में, रुद्रप्रयाग में, रुद्रप्रयाग में या फिर हरिद्वार में। अच्छा, दो ऑप्शन सेम हो गए, तो सिक्स्थ का आपका आंसर क्या हो जाएगा, पौड़ी में। हाथी कुंड कहाँ पर है गाइज आपका, पौड़ी में। देखिए अगर हम क्वेश्चन की फोर्टी क्वेश्चंस का मैं सिलेबस का बात करूं तो दस से लेके पंद्रह क्वेश्चन आपके सिंपल रहेंगे। आपकी जो मेन फाइटिंग होगी गाइज वो रहती है बीस से पच्चीस क्वेश्चंस के लिए, ठीक हो गया। अब इसमें आपको क्या याद करना है, जितने उत्तराखंड में कुंड हैं, ठीक है, मेजरली अगर देखा जाए पाँच या छः जिले भी नहीं होंगे, चार या पाँच। चमोली के कुंड आपको देखने, ठीक हो गया। उसके बाद रुद्रप्रयाग के देखने और इधर आप उत्तरकाशी के देखेंगे तो इन तीनों में ही मेजरली आपको सारे कुंड मिल जाएंगे, तो वो आपको लर्न कर लेने, क्योंकि एक या दो क्वेश्चन यहाँ से आपका पक्का यहाँ से रहेगा। तो हाथी कुंड जो है वो हमारा स्थित है पौड़ी में। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पौड़ी से एक याद रखिएगा, पौड़ी हम उत्तराखंड का ऐसा जिला है जो सबसे ज़्यादा जिलों के साथ बाउंड्री बनाता है। अगर क्वेश्चन में दे ऐसा कौन सा जिला है जो सबसे अधिक जिलों के साथ उत्तराखंड के बाउंड्री को शेयर करता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पौड़ी गढ़वाल हो जाएगा, ठीक है। और चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट है, चंद्रशिला बुग्याल किस जनपद में है? चमोली, रुद्रप्रयाग, पौड़ी या फिर उत्तरकाशी। तो गाइस चंद्रशिला बुग्याल जो स्थित है ये है हमारा चमोली जिले में। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? राइट। अब बात आ रही है चमोली की, तो चमोली आपका कहाँ पड़ जाएगा? पिथौरागढ़ के जस्ट इधर अगर आप मानचित्र बनाएंगे अपना तो यहाँ पर पिथौरागढ़ और इधर आपका चमोली पड़ जाएगा, ठीक है, ऊपर। तो चमोली चाइना के साथ बाउंड्री को शेयर करता है, या तो ऑप्शन में चाइना होगा या फिर तिब्बत होगा, ठीक हो गया। तो तिब्बत चाइना के साथ बाउंड्री को शेयर करता है कौन? चमोली। चमोली से एक बात और याद रखिएगा, राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला चमोली है, दूसरे नंबर का जिला उत्तरकाशी है, ठीक है। तो दोनों याद रखने, क्यों? क्योंकि कभी वो चमोली ऑप्शन में नहीं दे देगा तो फिर कंफ्यूज नहीं होना है आपको। सेकंड नंबर में क्या आ जाएगा? उत्तरकाशी। और चंपावत हमारा क्या है? सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला। देखिए याद करने के लिए आप ऐसे याद रख सकते हो, चौ से चमोली भी आता है, चौ से चंपावत भी आता है, ठीक है। तो चमोली सबसे ज़्यादा, चंपावत सबसे कम क्षेत्रफल में। दूसरे नंबर की बात करोगे तो उत्तरकाशी, और सेकंड लास्ट की बात करोगे तो रुद्रप्रयाग, ठीक है, तो बी। तो इस क्वेश्चन की बात कर रहे थे हम, इस क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Next है आपका, मल्लानेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो अच्छा क्वेश्चन है, चंपावत, अल्मोड़ा, रुद्रप्रयाग या पिथौरागढ़। तो मल्लानेश्वर का जो मंदिर है गाइज ये पड़ता है आपका चंपावत में। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। चंपावत की बात करें गाइज तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय बाउंड्री बनाता है हमारी नेपाल के साथ, ये बाउंड्री को शेयर करेगा, ठीक है। और यहीं से क्या हुआ था, जो चंपावत पे कांतेश्वर पर्वत और चंपावत में ही क्या की गई थी, चंद राजवंश की स्थापना की गई थी। तो ये याद रखिएगा सारा। चंदों की प्राथमिक राजधानी भी कहाँ थी? चंपावत पे ही थी। नेक्स्ट है, राज्य में मंत्री परिषद में मुख्यमंत्री सहित अधिकतम मंत्रियों की नियुक्ति की जा सकती है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ बोल रहा है मुख्यमंत्री सहित आपको बताना है। देखिए चौदह, पंद्रह, सोलह इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा क्या हुआ था, अभी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में चाहे आप राज्यसभा, चाहे आप लोकसभा की बात कर लें, चाहे आप विधानसभा की बात कर लें, ठीक हो गया, पंद्रह प्रतिशत से ज़्यादा मंत्री नहीं हो सकते हैं, ठीक हो गया। मेन जो आपके क्या होंगे मंत्री होंगे वो पंद्रह प्रतिशत से ज़्यादा नहीं हो सकते। तो हमारे राज्य की बात करें तो सत्तर या टोटल सीटें इकहत्तर और वैसे जो चुन के जाते हैं वो सत्तर, तो आपको सत्तर का पंद्रह प्रतिशत कर लेना है, तो ये ही आपके क्या होंगे मंत्रियों की संख्या। तो देखिए जीरो से जीरो आपका कट जाएगा, टेन पॉइंट समथिंग आता है ये, तो ग्यारह आपका आंसर होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका। क्वेश्चन इस टाइप से भी बनता है कि राज्य मंत्री या फिर मंत्री परिषद में कितने प्रतिशत क्या होते हैं, मुख्यमंत्रियों की नियुक्ति की जा सकती है। तो याद रखिएगा पंद्रह प्रतिशत मंत्रियों की नियुक्ति होती है, ठीक है। मेरे को आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन सा अधिनियम आया था या कौन सा संशोधन हुआ था ये जिसमें कि ये बात रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, कोड़ी किस ऋतु की फसल है? खरीफ की, रबी की, जायद की या इनमें से कोई नहीं। तो गाइज जो कोड़ी है ये आपकी कौन सी फसल है? खरीफ की। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह जिला जिसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। तो जनसंख्या घनत्व क्या होता है गाइज? प्रति किलोमीटर के स्क्वायर, मतलब प्रति एक किलोमीटर में जितने लोग रहते हैं वो उसका क्या कहलाता है, जनसंख्या घनत्व कहलाता है। अब इनकी बात करूं तो देखो उत्तरकाशी में क्या है, एक तो आपका पहाड़ी रीजन आ जाएगा, दूसरा इसका क्षेत्रफल अधिक है ना, जिसका क्षेत्रफल अधिक है और लोग भी वहां कम रहेंगे तो उसका जनसंख्या घनत्व भी क्या होगा, कम होगा। तो जनसंख्या घनत्व की बात करें इसमें तो उत्तरकाशी आपका क्या हो जाएगा, राइट। और अगर इन ज़्यादा में होता तो तब आप मेरे को कमेंट बताइए उत्तराखंड में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक कौन से जिले का है। नेक्स्ट है गाइज, उत्तराखंड राज्य में गढ़ केसरी कहा जाता है सुंदरलाल बहुगुणा, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, बद्रीदत्त पांडे या इनमें से कोई नहीं। तो गाइज जो गढ़ केसरी है वो अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जी को कहा जाता है, ठीक है। ऐसे ही कुमाऊं केसरी कहा जाता है या कूर्मांचल केसरी, वो किसे कहा जाता है, बद्रीदत्त पांडे जी को कहा जाता है। और कुमाऊं का इतिहास नामक पुस्तक किसने लिखी थी, बद्रीदत्त पांडे जी के द्वारा ही ये लिखी गई है। नेक्स्ट है, भारतीय वन्य जीव संस्थान स्थित है। तो इस पे तो कोई बताने की जरूरत नहीं है, ये आपका कहाँ पर स्थित है, देहरादून में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। वन्य जीव स्थान, उसके बाद एफ आर आई आपका यहीं पर है, ठीक हो गया। रिमोट सेंसिंग इंस्टीट्यूट आपका यहीं पर है, तो ये याद रखिएगा। यहाँ पर शिमला लिखा हुआ है गाइस, शिमला में याद रखिएगा जो आलू होते हैं ना, आलू का आपका केंद्र, आलू का आपका केंद्र कहाँ पर है, ये आपका आ, शिमला में। भोपाल से भोपाल गैस त्रासदी आई थी, ठीक हो गया। कौन सी गैस के कारण, आइसोसाइनाइड के कारण, मिथाइल आइसोसाइनाइड, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगलाकोटी मेला लगता है देहरादून में, पौड़ी में, चमोली में या फिर रुद्रप्रयाग में। तो गाइस संगलाकोटी मेला लगता है आपका पौड़ी गढ़वाल में। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पौड़ी से मैंने आपको बता ही दिया, सबसे ज़्यादा जिलों के साथ ये क्या करता है, हमारी बाउंड्री को शेयर करता है। आप कमेंट पे करके मेरे को बताइए कितने जिले हैं जिनके साथ ये बाउंड्री शेयर करता है।
देखिए गाइज, क्वेश्चंस में क्या है, आपको पता है कि हर क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा चीज़ें जो भी उससे रिलेटेड है वो बनती है और वही आपके एग्जाम में आती है। तो अगर आप डेली वीडियो को देख रहे हैं तो पुराना आपका पढ़ा हुआ भी साथ में क्या होता रहेगा, रिवाइज होता रहेगा। नेक्स्ट है, भारत और नेपाल के मध्य कौन सी नदी सीमा बनाती है? सरयू नदी, रामगंगा नदी, काली नदी या फिर पिंडर नदी। तो अगर बात करें, देखिए नेपाल और भारत के मध्य कौन सी नदी बहती है, इधर पूरब की बात करते हैं तो काली नदी फ्लो करती है, ठीक है, तो काली आपका आंसर हो जाएगा। अगर कहता पश्चिम में बताओ तो पश्चिम में कौन सी नदी बहती है, यमुना और टॉन्स आ जाएगा आपका। उत्तर में तो यहाँ हिमालय पर्वत और तिब्बत आ जाएगा। नीचे आपका तराई क्षेत्र हो गया और उत्तर प्रदेश की बाउंड्री लग जाएगी, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान उत्तराखंड में स्थित है, देहरादून में, नैनीताल में, हल्द्वानी में या ऋषिकेश में। तो प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान है गाइज आपका नैनीताल में। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। नैनीताल से ही याद रखिएगा, नैनीताल में हमारा क्या है, उच्च न्यायालय भी स्थित है। कब बना था, तो जिस दिन राज्य की स्थापना हुई थी, कब, नौ नवंबर दो हज़ार को, तभी इसकी भी स्थापना कर दी गई थी। और ये जो बना था गाइज, ये हमारे देश का बीसवां उच्च न्यायालय बनाया गया था, ठीक है। तो इतनी इंफॉर्मेशन हो गई ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से उत्तराखंड प्रदेश की कौन सी पर्वत श्रेणी सबसे ऊंची है? तो सबसे ऊंची उत्तराखंड की, तो याद रखिएगा कौन सी है, Nanda Devi. Option number C आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। एटीन्थ क्वेश्चन है, जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस में उत्तराखंड की जनता ने किस स्थान पर कुली बेगार न देने की शपथ ली थी? तो कुली बेगार आंदोलन का जब अंत हुआ था, ठीक है, तो वो बताना है आपको। बद्रीदत्त पांडे जी थे, बागेश्वर, सोमेश्वर, रामेश्वर या पंचेश्वर। तो गाइज बागेश्वर सरयू नदी के किनारे पर ये हुआ था। सारे के सारे रजिस्टर क्या कर दिए गए थे, सरयू नदी में बहा दिए गए थे। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, राइट। बागेश्वर है भी आपका सरयू नदी के किनारे पर, अगर ये पूछे किस नदी के किनारे पर है तो सरयू आपका आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड हिंदी अकादमी किसके नाम पर है? पीताम्बर दत्त बड़थवाल, सुभाष पंत, विद्यासागर नौटियाल या किशोरी वाजपेयी। तो गाइज जो उत्तराखंड हिंदी अकादमी है ये हमारे पीताम्बर दत्त बड़थवाल जी के नाम पर है। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड निर्माण हेतु कौशिक समिति का गठन किया गया था उन्नीस सौ बयानबे में, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में या फिर उन्नीस सौ पिचानवे में। तो गाइज जब उत्तराखंड की में आंदोलन हो रहे थे, ठीक है, कि हमें अलग राज्य चाहिए, एक पर्वतीय राज्य बनाइए इसे, तो उसके बाद क्या किया गया था, एक कमेटी का गठन किया गया था और उस कमेटी का नाम क्या था, कौशिक कमेटी था, कौशिक समिति हो गया, ठीक है। कब की बनाई गई थी, इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। अब आप मेरे को कमेंट में बताइए, इससे पहले मेरे करंट अफेयर की अगर आपने वीडियोस देखी होंगी तो मैंने बताया था, अभी अगर देखें हम ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ पर बना दी गई है, चमोली गैरसैंण में बनाई है। तो इसको, इसके पीछे भी एक समिति का क्या किया गया था, गठन किया गया था, एक कमेटी का गठन किया गया था। उस कमेटी का आपको नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट है, टिहरी राज्य का प्रथम राजा कौन था? मानवेंद्र शाह, सुदर्शन शाह, उपेंद्र शाह या यजुवेंद्र शाह। तो टिहरी राज्य का प्रथम, अब देखिए क्वेश्चन अगर बोलता पवार वंश का तो आपका आंसर चेंज हो जाता। टिहरी रियासत क्या हुआ था, जब हमारे अठारह सौ पंद्रह में संगौली की संधि हो जाती है अंग्रेजों और गोरखाओं के मध्य, तो क्या हो जाता है, सार गोरखा यहाँ से चले जाते हैं, कुमाऊं पर तो पूरा किसका आपका आधिपत्य हो जाता है, ब्रिटिश शासन का आधिपत्य हो जाता है। जो अंग्रेजों को लाया कौन था, सुदर्शन शाह लाते हैं कि आप मेरी मदद कीजिए। तो वो क्या कर देते हैं, अंग्रेज उनसे चाल चल लेते हैं, वो बोलते हैं कि जितना हमारा खर्च हुआ था वो खर्च आप दे दीजिए, या फिर आप हमको क्या कर दीजिए, गढ़वाल का कुछ पार्ट दे दीजिए। तो फिर क्या होता है कि वो देने में, पैसे देने में असमर्थ हो जाते हैं उतना, तो फिर उनको एक टिहरी रियासत अलग दे दी जाती है, ठीक हो गया। और वो टिहरी रियासत के पहले राजा बनते हैं कौन, Sudarshan Shah. Option number B क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको उत्तराखंड का गांधी कहा जाता है? सच्चिदानंद भारती, वीरेंद्र रावत, इंद्रमणि बडोनी या फिर बद्रीदत्त पांडे। तो गाइज उत्तराखंड का जो गांधी कहा जाता है वो इंद्रमणि बडोनी जी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। बद्रीदत्त पांडे आपको पता है कुरुमांचल केसरी या कुमाऊं केसरी, ठीक हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन स्कूल की अवधारणा का प्रतिपादक कौन है? तो जो ग्रीन स्कूल की अवधारणा रखी गई है ये किसके द्वारा रखी गई है ये बताना है आपको। सच्चिदानंद भारती, वीरेंद्र रावत, जीत सिंह नेगी या गोविंद लाल शाह। तो गाइज आपका आंसर हो जाएगा वीरेंद्र रावत। इनके द्वारा क्या की गई थी, ग्रीन स्कूल की अवधारणा रखी गई है। नेक्स्ट है, भारतीय रिमोट सेंसिंग संस्थान स्थित है। तो अभी मैंने ऊपर बताया था आपको रिमोट सेंसिंग का जो संस्थान है वो कहाँ पर स्थित है, देहरादून में। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा गाइज, राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, हसूली आभूषण कहाँ पहना जाता है? गले में, कान में, पैर में या फिर हाथ में। तो हसूली जो पहना जाता है गाइस, सबसे पहले तो क्वेश्चन क्या बन जाएगा आपका, हसूली है क्या? तो हसूली एक टाइप का आभूषण है जो कि कहाँ पर पहना जाता है? गले में पहना जाता है। Option number A will be your right answer. Guys video अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट है, एफ एल टू नीति का संबंध है उत्तराखंड की वन नीति से, उत्तराखंड की परिवार नियोजन की नीति से, उत्तराखंड की शराब नीति से या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिएगा एफ एल टू जो था ये उत्तराखंड की शराब नीति से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, धौली गंगा काली नदी का संगम बनता है। तो कौन सी ऐसी जगह है जहां पर धौली गंगा और काली गंगा आकर क्या हो जाती हैं, मिल जाती हैं? तो ये स्थान है गाइज खेला। ठीक हो गया, ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चंदों के समय नगद टैक्स देने वाले को कहा जाता था। तो चंदों के टाइम में जब कर देते थे गाइज, अलग अलग टाइप के कर लगते थे, तो उसमें जो नगद कर देता था उनको क्या कहा जाता था, सिरतान कहा जाता था। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस धार्मिक यात्रा की शुरुआत गौरीकुंड से पैदल प्रारंभ होती है? तो गौरीकुंड जाने के बाद फिर आपको पैदल जाना पड़ता है, कहाँ की यात्रा करने के लिए, केदारनाथ की यात्रा करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा गाइज, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक हो गया। नेक्स्ट है, नदी जिस पर कोटेश्वर बांध निर्मित किया जा रहा है, अलकनंदा, धौली गंगा, भागीरथी या विहरी गंगा, विरही गंगा। ठीक हो गया। तो देखिए जो कोटेश्वर बांध है ये आपका भागीरथी नदी पर बनाया जा रहा है। तो option number C will be your right answer. Next है, उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है। तो सबसे पहले तो उत्तराखंड विधानसभा की सीटें कितनी है, देखिए अगर क्वेश्चन में पूछ रहा है उत्तराखंड विधानसभा की कुल कितनी सीटें हैं तो कुल में आपका आंसर हो जाएगा इकहत्तर। अगर बोल रहा है उत्तराखंड विधानसभा में कितने सदस्य नामित होकर चुने जाते हैं या कितने सदस्य चुनाव के द्वारा जाते हैं, तब आपका आंसर हो जाएगा सत्तर। तो यहाँ पर जो इकहत्तरवां गाइड जो एक सदस्य है वो किसके द्वारा चुना जाता, किस समुदाय से आता है, एंग्लो इंडियन समुदाय से आता है। ठीक है, और कौन चुनते हैं उसे, राज्यपाल के द्वारा ये चुने जाते हैं। तो option number C will be your right answer.
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन नंदा राजजात यात्रा से संबंधित है? चौसिंगिया खाड़ू, छतौली, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो जब नंदा राजजात यात्रा निकलती है गाइज तो ये चौसिंगिया खाड़ू भी आता है उसमें और छतौली, दोनों प्लेस हैं। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य का मुक्त विश्वविद्यालय स्थित है। तो मुक्त विश्वविद्यालय मतलब ओपन यूनिवर्सिटी की बात कर रही है, तो आपको पता है इसका ऑफिस कहाँ पर है? हल्द्वानी में स्थित है। तो option number B will be your right answer. ठीक हो गया। लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं गाइज आज के। मालिनी सभ्यता के खंडहर किसकी रचना है? तो बुक है एक मालिनी सब, मालिनी सभ्यता के खंडहर किसकी रचना है आपको बताना है। ललिता प्रसाद नैथानी, उमाशंकर सतीश, मनोहर श्याम जोशी। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ललिता प्रसाद नैथानी जी के द्वारा ये लिखी गई है। ठीक है गाइज, तो ये थे हमारे चौंतीस क्वेश्चन। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो गाइज वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिए। अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन, ठीक है, किसी में भी डाउट है, ये आप जो है टेस्ट के टाइप में अगर आप देना चाहें तो ऑनलाइन मतलब लाइव क्लासेज हो सकती है, आप कमेंट पे ये बता सकते हैं। तो मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thanks, have a good day.